Friends, welcome to our YouTube channel Robin Boutique. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि baju cutting के दो आसान तरीके। दोस्तों, दोनों ही तरीके अपने आप में नायाब हैं। आप कोई सा भी तरीका यूज़ करके अपनी बाजू की कटिंग कर सकते हो, जिससे कि आपकी बाजू आपके आर्म होल पे बिल्कुल फिक्स बैठेगी। तो दोस्तों, कैसे कटिंग होगी इन दोनों तरीकों की और बाजू की कटिंग कैसे करेंगे, आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं और सीख लेते हैं कुछ नया। फ्रेंड्स, baju cutting का जो मैं आपको पहला तरीका बताने जा रहा हूँ, उस तरीके में दोस्तों थोड़ा सा आपको गणित यूज़ करना पड़ता है। और जिस तरीके से बाजू की कटिंग मैं आपको बता रहा हूँ दोस्तों, ये जो पहला तरीका है वो उसमें करना क्या होता है, आपको जो सीना होता है यानी कि जो ब्रेस्ट साइज़ होता है उसके अकॉर्डिंग ही बाजू की कटिंग होती है। दोस्तों, ये मेरे पास एक रफली सूट काटा हुआ है मैंने, और इसका जो सीने का साइज़ है दोस्तों वो है चौंतीस इंच। अब आपको कटिंग कैसे करनी है ये देखिए, आपको इस तरह से लेना है बाजू के लिए जो कपड़ा, ये देखिए ये इतना बड़ा कपड़ा है, और इसमें से दोस्तों बाजू की जो मैं कटिंग कर रहा हूँ वो कर रहा हूँ मैं थ्री फोर्थ बाजू यानी कि पौन बाजू की कटिंग कर रहा हूँ। इसको मैंने इस तरह से बिछा लिया है डबल। अब इसको मैं इस तरह से फोर फोल्ड कर दिया है। फोर फोल्ड करने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको निशान लगाना होता है सीधा इस तरह से। इस निशान का मतलब ये होता है कि जैसे कि छोटा बड़ा इसको आप बिल्कुल यहाँ से बराबर कर लें। इसके बाद एक निशान लगाएं ऐसे, और इस निशान का मतलब ये होता है कि जितना भी आपने फोल्ड करना होता है आगे से, ये देखिए दोस्तों इसको आगे से फोल्ड करना है, जैसे कि मैंने, तो इसमें आप डेढ़ इंच, सवा इंच या फिर एक इंच भी ले सकते हो। अब इसके बाद दोस्तों आपको लंबाई नापनी है बाजू की, बाजू की लंबाई कितनी रखनी है। तो दोस्तों इस सूट में जो बाजू लगा रहा हूँ मैं, बाजू की लंबाई रखनी है मैंने तेरह इंच। तो ये देखिए तेरह की जगह मेरे को लूँगा यहाँ से मैं साढ़े तेरह इंच, क्योंकि आधा इंच ऊपर इसमें मार्जिन में जाएगा। इस तरह से सीधा एक निशान लगा लें। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपको ये जो लंबाई का निशान लगाया है यहाँ से आपको लेना है तीन इंच डाउन। किसी भी तरीके की बाजू जब आप कटिंग करते हो तो उसमें आपको तीन इंच डाउन लेना होता है। ये देखिए तीन इंच डाउन ले लिया मैंने। एक्चुअली दोस्तों ये जो तीन इंच डाउन डाउन हम लेते हैं ये होती है आर्म होल की शेप के लिए। अब फ्रेंड्स बात करते हैं इस बाजू की जो मैं आपको लंबाई मैंने बता दी, ये देखिए तेरह इंच लंबाई आ रही है टोटल, यहाँ से साढ़े तेरह, ये देखिए यहाँ से जो है तेरह इंच तो यहाँ पर आ जाएगा और आधा इंच मैंने एक्स्ट्रा लिया, टोटल साढ़े तेरह लंबाई ली है। बाजू के आगे से गोलाई है दोस्तों दस इंच, तो दस का आधा कितना होता है पाँच, ये पाँच इंच पर निशान लगा दें। अब बात करते हैं इसका आर्म होल कैसे निकालें जो कि इस सूट के आर्म होल के साथ बिल्कुल फिक्स आ जाए। तो दोस्तों इसका जो सिंपल सा फार्मूला है, आपको जिस भी साइज़ की बाजू काट रहे हो उसमें जो सीने का साइज़ होता है सूट का या फिर ब्लाउज़ का, जैसे कि अब इसमें जो सीने का साइज़ वो है चौंतीस यानी थर्टी फोर, तो इसमें आपको करना क्या है, बिना लूजिंग दिए हुए चौंतीस का आधा कितना होता है सत्रह, और सत्रह का आधा होता है साढ़े आठ। आपको इस तरह से क्रॉस में निशान लेना है। देखिए साढ़े आठ कहाँ पर आ रहा है, इस जगह पर साढ़े आठ आ रहा है, लेकिन इस साढ़े आठ में से आपको आधा इंच कम कर लेना है, तो टोटल बनेगा कितना आठ इंच। ये देखिए आपको आठ इंच पे निशान लगाना है इस तरीके से, और इन निशानों को आपस में आपको मिला देना है।
इसी तरीके से दोस्तों किसी भी साइज़ का हो, मान लीजिए छत्तीस इंच की सीना है तो छत्तीस का आधा होता है अट्ठारह, अट्ठारह का आधा होता है नौ। तो इस तरह से देखिए दोस्तों क्रॉस में आपको नौ निशान लगाना है और उसमें से आधा इंच कम कर देना है। कुल मिला के जो भी हो सीने का चौथा हिस्सा करने के बाद आपको आधा इंच कम कर देना है। इससे आपका दोस्तों आर्म होल बिल्कुल फिक्स बैठेगा। ये तो लग गया इसका आर्म होल का फिटिंग का निशान। अब फ्रेंड्स बात करते हैं यहाँ से जो इसमें गुलाई देनी है वो कैसे देनी है। आपको जो भी गुलाई देनी होती है हमें गुलाई को इसमें ला के मिलाना है, लेकिन उसका भी एक तरीका ये होता है कि आपको यहाँ से ढाई इंच छोड़ना है दोस्तों। ये देखिए ढाई इंच छोड़ते हुए अब ये जो ढाई इंच मैंने छोड़ा है इस ढाई इंच वाले निशान को आपको इसमें ला के यूँ मिलाना है। ये देखिए इस तरह से। अब फ्रेंड्स ये जो मैंने निशान लगाया है और ये जो आपको निशान दिख रहा है ये तो हो गया हमारा फिटिंग का। इसके अलावा आपको लगभग एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच जितना भी आप एक्स्ट्रा मार्जिन चाहो उसमें ले सकते हो। यहाँ पे लिख देता हूँ बाजू की मैं आगे से गोलाई। और फ्रेंड्स इसकी मैं करूँगा कटिंग। कटिंग करने के बाद आपको दिखाऊंगा परफेक्ट इसका जो है आर्म होल इस सूट के आर्म होल के साथ बिल्कुल फिक्स बैठेगा। देखें कैसे, यहाँ तक तो बिल्कुल सीधा लेकर आना है ढाई इंच तक, और इसके बाद आपको इस तरह से baju cutting करनी है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर कट लगा देते हैं ताकि आपको पता रहे कि इस जगह से हमें इसको फोल्ड करना है। तो दोस्तों ये देखिए दोनों बाजू हैं जो एक साथ कट चुकी हैं। ये देखिए अब दोनों बाजू जब आपकी इस तरह से कट जाती हैं तो फ्रेंड्स उसके बाद क्या करना होता है, ये देखिए दोनों बाजू हैं, हमें जो आर्म होल होता है, जो फ्रंट वाला हिस्सा होता है, उसमें हमें हल्की हल्की शेप देनी होती है। ये देखिए, और ये जो शेप है आपको इस ढाई इंच तक ही देनी है। जैसे बाजू का सेंटर पॉइंट है तो हमने ढाई इंच दूरी से जो गुलाई दी थी, तो ये जो शेप आपको ढाई इंच तक ही इसकी इस तरह से कटिंग करनी है। तो दोस्तों अब देखिए ये जो है दोनों की दोनों बाजू मैंने काट ली हैं। अब मैं आपको नाप के दिखाता हूँ इसका आर्म होल इसके साथ कैसे फिक्स बैठेगा। ये देखिए ये बाजू है, इसको ऐसा रख लेता हूँ मैं, और ये इसका आर्म होल है। जब दोस्तों हम तीरे की सिलाई लगाते हैं तो तीरे की सिलाई लगाने के बाद आधा इंच इधर दब जाता है ये यहाँ पर, तो आधा इंच तो इसमें सिलाई में आ जाएगा। तो आधा इंच को ऊपर निकालते हुए अब आप देखिए इसका जो है ये कहाँ पर आ रहा है, ये देखिए ये फिक्स इस जगह पर इसका मार्क आ रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से ये देखिए ये निशान लगा दिया मैंने, आपकी बाजू परफेक्ट बैठेगी। आप किसी भी साइज़ का जो सूट काट लो या फिर ब्लाउज़ काट लो, इस फार्मूले को आपने याद रखना है। इस फार्मूले से जब आप baju cutting करोगे तो आपकी बाजू हर हाल में परफेक्ट बैठेगी। तो दोस्तों एक तो है ये वाला तरीका जिसमें थोड़ा आपको गणित यूज़ करना पड़ता है। अब दोस्तों एक तरीका बताऊंगा बिल्कुल आसान, उसमें आपको बिल्कुल भी गणित यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो फ्रेंड्स एक तरीका मैंने आपको बता दिया, अब जो दूसरा तरीका बताने जा रहा हूँ इसमें आपको गणित लगाने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं पड़ेगी। ये देखिए ये मेरे पास डबल कपड़ा है और इस डबल कपड़े को भी आपने इस तरह से फोल्ड, फोल्ड कर लेना है, इसको फोल्ड कर लेना है। ये देखिए अब मैं इसमें लगाऊंगा निशान। बाजू की दोस्तों लंबाई रखनी है वही साढ़े तेरह इंच, यहाँ से ले लो आप, जितनी भी आपने बाजू की गोलाई लंबाई लेनी हो अपने हिसाब से रख सकते हो। आगे से बाजू की गोलाई रख रहा हूँ मैं दस इंच, यहाँ से ले रहा हूँ दोस्तों तीन इंच डाउन।
फार्मूला दोस्तों वही सेम होगा। ये देखिए यहाँ से आपको ढाई इंच लेना है और ये जो ढाई इंच लिया दोस्तों इसको मैंने इस तीन इंच में जाके मिलाना है। अब दोस्तों बात जो समझने वाली है कि यहाँ से कितना लें कि जो इसके अंदर बिल्कुल फिक्स आ जाए हमारे आर्म होल के अंदर। तो सिंपल सा फार्मूला दोस्तों, कुछ भी गणित लगाने की जरूरत नहीं है। यहाँ से जब आप सिलाई लगाते हो तो आधा आधा इंच ये सिलाई में दब जाता है। उसके बाद आपको इस तरह से बाजू को उठाना है, ये देखिए, और इसको आर्म होल को पकड़ें और ये देखिए आधा इंच उसको आप ऊपर निकालते हुए जहाँ पर भी आपका ये फिक्स आ रहा हो, ये देखिए ये जो सिलाई का निशान यहाँ पर आ रहा है, तो इसकी जगह आप बस इस तरह से निशान लगा दें और आगे से जो भी बाजू की गोलाई है इनको आपस में यूँ मिला दें। तो दोस्तों इस तरह से जब आप baju cutting करोगे तो आपको बिल्कुल भी इसमें गणित या फिर आपका मैथ यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और फ्रेंड्स इस तरीके से अगर आप baju cutting करते हो तो आपका आर्म होल बिल्कुल फिक्स आएगा। ये देखिए इसमें मैंने बिल्कुल भी दिमाग का यूज़ नहीं करा, बस इसको आर्म होल को उठाया है मैंने, बस आधा इंच यहाँ से जो सिलाई लग जाती है उसको मैंने निकाल दिया है और ये देखिए आर्म होल यहाँ पे बिल्कुल फिक्स आने वाला है। और यहाँ से थोड़ी सी मैं आगे से इसकी कटिंग कर देता हूँ ढाई इंच छोड़कर, ये देखिए। तो फ्रेंड्स बहुत ही आसान तरीके से ये जो है मैंने दूसरी बाजू भी काट ली है। अब बात करते हैं दोस्तों हम इसमें अगर बाजू हाफ रखनी हो तो हाफ बाजू को भी यही फार्मूला है, आपको बस आर्म होल इसी तरह से नाप लेना है। और बाजू की जो भी आगे से गोलाई हो, मान लीजिए किसी की बाजू है छः इंच, तो इस तरह से आप आधा इंच ऊपर छोड़ते हुए छः इंच पर सीधा निशान लगा दें। और मान लीजिए बाजू की आगे से गोलाई किसी की बारह इंच तेरह इंच जितनी भी आ रही हो, मान लीजिए किसी की बाजू गोलाई बारह इंच है तो ये देखिए छः पर निशान लगाना है और इस निशान को इसमें मिला देना है। तो बहुत आसान तरीके से दोस्तों आप हाफ बाजू की भी कटिंग कर सकते हो। ये देखिए मैंने हाफ बाजू की कटिंग भी कर दी है। तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है, दोनों के दोनों तरीके जो है मैंने आपको बता दिए हैं baju cutting के। आपको जो भी तरीका अच्छा लगे आप वही तरीका यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों ये थी मेरी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको baju cutting के दोनों आसान तरीके बता दिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें। Thank you very much.